वारेगांव ऐशबंड फिर से टूटने की घटना सामने आई। इस घटना की मरम्मत का कार्य चल ही रहा था तो दूसरी जगह से फिर बांध टूट गया।
तीन साल पूर्व हुई इस एशबेंड के बांध की राइजिंग यानी ऊंचाई बढ़ाने का काम अभी इंजीनियरिंग नामक कंपनी ने किया था। तब से अब तक कई बार यह बांध टूट चुका है। पंद्रह दिन में तीसरी घटना तो इस साल की चौथी घटना बांध टूटने की है। बता दें कि आज दिन में दो बार बांध टूट गया। इस बांध की ऊंचाई बढ़ाने का तथा एशबंड में राख छोड़ने का कार्य की देखरेख और मेंटेनेंस का काम महाजेनको की सिविल विभाग और एएचपी विभाग देखती है। एश हैंडलिंग प्लांट के अधिकारियों की निष्क्रियता बार बार उजागर हो रही, लेकिन फिर भी इस पर कोई महाजेनको कोई भी ठोस कदम नहीं उठा रही। इस घटना से महाजेनको खापरखेड़ा के काम में हुए भ्रष्टाचार और लीपापोती सामने आई है। एशबेंड का बांध फूटने से बड़े पैमाने पर राख नालों में बही। एशबेंड से सटे कौठा वारेगांव के गांववासी महाजेनको की कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह उठा रहे। उन्होंने कई बार लिखित शिकायत भी की है। खापरखेड़ा बिजली घर से निकलने वाली राख को वारेगांव स्थित एशबेंड में पाइपलाइन द्वारा छोड़कर राख का भंडारण किया जाता है, किंतु बिजली घर के अभियंताओं की अकार्य क्षमता के चलते एश भंडारण पिछले एक वर्ष में अब तक चार बार फूट चुका है। बावजूद बिजली घर की एश हैंडलिंग प्लांट के अभियंता मामले को गंभीरता से नहीं ले रहे, जिसका खामियाजा समीप के किसानों को उठाना पड़ रहा है। साथ ही भंडारण के बार-बार फूटने से बिजली घर को प्रतिवर्ष मरम्मत के लिए लाखों रुपए का नुकसान भी उठाना पड़ रहा, जबकि महाजेनको ने राख निस्तारण को लेकर दर्जनों अधिकारियों की नियुक्ति कर रखी है। बावजूद भंडारण के बांध का बार-बार फटना अधिकारियों की निष्क्रियता व भ्रष्टाचार को उजागर करता है। 2019 में तीन बार एशबंड का बांध फूटा था। राख मिश्रित पानी कौठा के किसानों के खेत में जमा हो गया था। किसानों की फसलें पूरी बर्बाद हो गई थी। 2021 में भी अब तक तीन चार बार फूट चुका है। बांध फूटने पर केवल खनापूर्ति कर बांध की मरम्मत की जाती रही, जिसकी कीमत महाजेनको को उठानी पड़ती है। पंद्रह दिन पूर्व पोले के पाड़वा के दिन भी बांध फूटा था, जिससे आनंद फानन में लिपापोती कर ठीक कर दिया गया था। मंगलवार को सुबह हुए बारिश के चलते बांध में दरार आने से बांध फूटा। ऐसे बिजली घर के 500 मेगावाट एचएचपी विभाग के अधिकारी का कहना है। बिजली घर ने बांध फूटे जगह कोई बाहरी व्यक्ति ना जा सके, इसलिए वहां सुरक्षा गार्ड खड़े कर दिए। साथ ही पोकलेन मशीन से दरारें पाटने का काम शुरू किया गया। बताया जा रहा कि साढ़े तीन वर्ष पूर्व अभी इंजीनियरिंग कंपनी ने भंडारण की ऊंचाई बढ़ाने का कार्य किया था। बावजूद भंडारण का बार-बार फूटना एश हैंडलिंग प्लांट के अधिकारियों की निष्क्रियता दर्शाता है। इस संबंध में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर शिंदे ने बताया कि पहले तो ये दर्शाया जैसे उन्हें भंडारण फूटने का पता ही नहीं है। बाद में बताया बारिश ज्यादा होने से बंद ओवरलोड हो गया। ऐश भंडारण में 500 तथा 210 यूनिट की राख को भंडारण किया जाता है।
आने वाले दिनों में 500 यूनिट की राख नांदगांव में भंडारण की जाएगी। BCN news के लिए वारेगांव ऐशबंड से अरुण महाजन की रिपोर्ट।
Studio.